हाय friends, best business nb channel पर आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप chicks feeder, chicks drinker, jumbo feeder, jumbo drinker कैसे असेंबल कर सकते हो, कैसे यूज कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे मित्र मार्केट से या फिर ऑनलाइन बर्तन तो ले लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, chick drinker, chicks feeder purchase तो कर लेते हैं, बट उन्हें उसको यूज करना नहीं आता है। तो आज के वीडियो में आपको कोई भी ड्रिंकर फीडर हो उसे कैसे यूज करना है ये सभी जानकारी दी जाएगी, इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखना। जैसा कि मैंने मेरे पास फिलहाल अभी यहाँ पे एकदम कम क्वांटिटी में ड्रिंकर फीडर रखा हुआ है, तो ये मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा सभी एक एक। तो, तो सबसे पहले बात करते हैं कि चिक्स ड्रिंकर का इस्तेमाल कैसे किया जाता है। जैसा कि आप अभी वीडियो में देख रहे हो दोस्तों, ये मेरे पास चिक्स ड्रिंकर है। जी हाँ, ये देखिए, ये चिक्स ड्रिंकर है। इसमें आपको क्या करना है दोस्तों, इसमें आपको पानी भरना है। जी हाँ, ऊपर से पानी भरना है और उसके बाद में इसके साथ इसका ये प्लेट आता है दोस्तों। जी हाँ, ये ड्रिंकर के साथ प्लेट आता है, तो ये प्लेट ऊपर से लगा देना है और इसको पलटा देना है दोस्तों। जी हाँ, इस तरह से इसको पलटा देना है। ये पानी ये छोटे छोटे छेद में से नीचे आते रहेगा और बंद हो जाएगा। जैसे ही चूजा इसमें पानी पिएगा, जी हाँ दोस्तों, चूजा जैसे ही इसमें का पानी खत्म करेगा और पानी आते रहेगा, ये पूरा ड्रिंकर धीरे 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 खाली होता जाएगा। आपका एकदम एक दिन का चूजा है तो आप इसे डायरेक्ट बॉटम पे रख सकते हो। अगर पाँच छह दिन का चूजा है तो इसके साथ ये जो स्टैंड आती है इसको उल्टा रख सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इस तरह से। और जैसे ही आपका चिक्स थोड़ा बड़ा हो जाता है तो आप इसे इस तरह से भी यूज कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इसमें आपको पानी भरना है, ये इसको लगा देना है, ऐसा हाथ रख के पलटा देना है बस, और कहीं भी रख देना है। इस तरह से आप इस चिक्स ड्रिंकर का इस्तेमाल कर सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों chicksfeeder की। ये देखिए दोस्तों, ये है chicksfeeder। तो इसे असेंबल कैसे करना, तो इसका ये जो डंडी होता है दोस्तों, स्टिक, इसको आपको ओपन करना है, इसको नीचे की प्लेट में लगाना है और इसको इधर से फिक्स करना है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये हो गया। उसके बाद में इसका ये कैबिनेट डाल देना है दोस्तों। ये कैबिनेट में यहाँ पे सेटिंग होती है दोस्तों। जी हाँ, यहाँ पे ये छोटे से दो गाले होते हैं और यहाँ पे इसका ये सेटिंग होता है। तो अगर आप इसको डालोगे तो अभी देखो इसका लेवल जो है वो बहुत कम है। अगर लेवल आपको फीट का लेवल बढ़ाना है तो आप इसको थोड़ा ऊंचा करके पलटा सकते हो, फीट का लेवल बढ़ चुका है। इसके साथ इसका जाली आता है दोस्तों, इसके साथ इसका जाली आता है दोस्तों, उसको आप ऐसा डाल सकते हो जिससे चूजा इसमें से फीड तो खाएगा बट फीड गिराएगा नहीं। और फीडर में फीड भरते समय फीड ना गिरे करके इसके साथ एक कैप आती है दोस्तों, उसको आपको इस तरह से लगाना होता है। ये देखिए, आपका Feeder पूरी तरह से रेडी हो गया। जी हाँ, ये भी पूरी तरह से फिक्स हो जाती है। चूजा यहाँ से फिट खाएगा, ऊपर से गिरते रहेगा और इसे रिफिल करने के लिए आप ऊपर से फिट डाल सकते हो। इसको भी दोस्तों आप शुरू के दिन नीचे रख सकते हो। शुरू में आपको दो दिन जाली की, ये वाली पीली वाली जाली का इस्तेमाल नहीं करना है, वैसे ही फीड डालना है। जैसे जैसे आपका चूजा बड़ा होगा आप इसके नीचे स्टैंड, फिर ये स्टैंड को ऐसा खड़ा करके इसको भी इसके ऊपर रख सकते हो। जी हाँ दोस्तों, ये हो गया दोस्तों चिक्स Feeder और चिक्स Drinker। अब बात करते हैं दोस्तों बड़े वाले Feeder की। तो बड़े वाला Feeder ही भी इसी तरह आता है दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों बड़े वाले Feeder की। पहले मैं ये Drinker को साइड में रख दूं। तो ये देखिए, ये इस तरह से Feeder आता है दोस्तों, सेम वैसा ही Feeder है। इसके साथ भी एक स्टिक है जिसको मैं अभी फिलहाल ये नीचे के ब्लॉक में अटैच कर लूं। ये बड़े वाला स्टिक आता है दोस्तों। ये देखिए, उसके बाद में इसको इसके ऊपर डाल देना है दोस्तों। इसमें भी चार लॉक दिए हुए दोस्तों, आप जितनी लेवल चाहिए फिट की वो लेवल मैनेज कर सकते हो। यहाँ पे इसका सेटिंग है, ये जाली है दोस्तों और ये इसका कैप है। Feeder कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। इसके साथ रस्सी आता है, इस रस्सी को इसमें टांगना होता है दोस्तों यहाँ पे, और ये रस्सी की लेवल होती है दोस्तों। ये लेवल की मदद से हम ये Feeder को नीचे ऊपर कर सकते हैं दोस्तों। इस तरह से इस Feeder का इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों। अब बात करते हैं Drinker की। ये देखिए दोस्तों, ये ऑटोमेटिक Drinker है बड़े बर्ड्स के लिए। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको ये वाले जो इसका नीचे का ब्लॉक होता है दोस्तों, इसमें थोड़ा सा, जी हाँ, थोड़ा सा रेत भर दीजिए, थोड़ा सा, सिर्फ दो मुट्ठी ही रेत इसके अंदर डालना है और बाकी इसको पानी से पूरा भर देना है। जी हाँ, इसको पूरा पानी से भर देना है और इसे लॉक कर देना है। जी हाँ दोस्तों, इससे क्या होगा, इसका जो वजन है वो बढ़ जाएगा। जी हाँ, इसका वजन बढ़ जाएगा। उसके बाद में आपको क्या करना है, ये Drinker के साथ इसका एक असेंबली आता है दोस्तों, ये वाला। अगर आपका Drinker इस तरह से, ये असेंबली पूरे Drinker में फिट हो जाएगा। इसको आपको लगा देना है और घुमा देना है। जी हाँ दोस्तों, ये देखिए ये फिक्स हो चुका है। अब ये Drinker को आपको इसके ऊपर रखना है। ये देखिए यहाँ से ये Drinker पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब आप क्या करना है, इसके साथ नली आती है दोस्तों, लेटर। जी हाँ, ये जो लेटर इसके साथ आती है, ये लेटर को आपको इसके साथ फिक्स कर देना है। और इसका जो दूसरा शोरा है दोस्तों, ये वाला आपको ये वाले नोजल के साथ इसका दूसरा पाइप का जो शोरा है वो अटैच होगा दोस्तों। ये देखिए, ये हुआ इसके साथ और ये शोरा जो है ये हुआ Drinker के साथ। ये दोस्तों कोई भी जहाँ पे भी अपनी फिटिंग में, जी हाँ, घर के बाथरूम के वगैरह फिटिंग जो होती है ना, वही फिटिंग आपको मुर्गी फार्म के अंदर करना पड़ेगा। जहाँ पे आधा इंची नल लगता है वहां पे ये नोजल इजी लग जाता है दोस्तों, और ये नोजल से इसमें पानी आएगा दोस्तों। जी हाँ, ये फिटिंग में फिक्स करना है और वहां से इसको इनपुट लेना है। और ये जो Drinker होता है दोस्तों, इसके साथ भी इसकी जो लटकाने की डोरी होती है वो साथ में आती है। जी हाँ, इस तरह से ये जमीन से नीचे रहेगा, पाइप में से पानी आते रहेगा, ये नल से गिरते रहेगा दोस्तों। जैसे ही ये Drinker पूरी तरह से भर जाता है ये ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। जैसे ही मुर्गियां इसमें का पानी पियेंगे दोस्तों, इसमें ऑटोमेटिक पानी आएगा। ये पूरी तरह से ऑटोमेटिक Drinker है दोस्तों। इसको ऊपर नीचे करने के लिए आप यहाँ से ऊपर नीचे कर सकते हो, इजी है। ऊपर से रस्सी छोड़ोगे तो नीचे जाएगा और नीचे से रस्सी छोड़ोगे तो ऊपर जाएगा। ये पूरी तरह से ऑटोमेटिक Drinker है दोस्तों। इसका इस्तेमाल भी आप अपने बड़े बर्ड्स के लिए कर सकते हो। इस तरह से आप Drinker, Feeder छोटे बड़े सबकी फिटिंग कर सकते हो। कोई चीज समझ में नहीं आई तो कमेंट में आप हमें कमेंट कर सकते हो। अगर Drinker Feeder खरीदना है, ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए तो आप हमें भी कांटेक्ट कर सकते हो, या फिर डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है, आप ऑनलाइन भी इसे परचेस कर सकते हो, बट ऑनलाइन महंगा आता है तो आपके क्वांटिटी अनुसार आप ऑर्डर कर सकते हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और जरूरतमंद दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। आप सभी मित्रों का धन्यवाद।